जी, सो विक्रांत जी, सबसे पहले हमारी चैनल में बहुत बहुत स्वागत है आपका। और अ, आज हम बहुत सारी बातें करने वाले हैं, तो आपका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन मैं ऑडियंस को देना चाहूँगा कि अ, पवन जी ने, अ, विक्रांत जी ने जो है अपनी अ, भोजपुरी फिल्मों से अ, अपने करियर की शुरुआत की थी और उसके बाद जो है एक एक बड़ी बड़ी फिल्में करने के बाद लास्ट जो सीरियल थी वो विद्या थी।
Thank
तो आज हम विद्या के बारे में सबसे पहले बात करने वाले हैं। सर, सबसे पहले बताइए आपके किरदार के बारे में कि कितना याद करते हैं आप उस किरदार को, क्योंकि अभी लॉकडाउन के पीरियड में अ, जो है शो को अ, थोड़ी सी ब्रेक दिया गया है, तो क्या कहना चाहेंगे सर इस बारे में?
आ, बिल्कुल किरदार की बात आप कर रहे हैं तो आ, जितने भी लोग हैं फिलहाल मुझे आ, सारे लोग अवतार सिंह जो मेरा कैरेक्टर का नाम है और काफ़ी फेमस हुआ और उसको लोगों ने बहुत ज़्यादा अप्रिसिएट किया।
Right
आ, तो पूछते हैं कि कब आए आ, आप लोग आने वाले हैं, मतलब होता है ना कि और हम अवतार सिंह को कब देख पाएंगे।
right.
तो मैं ये बोलना चाहता हूँ राकेश जी कि एक्चुअली में नो डाउट आप एक सेट पे जहाँ पे आप लगातार एक साल होने को आया था तो एक फैमिली सा हो जाता है सब कुछ, वही चेहरे वही लोग, आपस में बैठना खाना पीना, तो एक दोस्ती और एक अलग तरीके से बॉन्डिंग बन जाती है सेट पे और वो सेट भी अपना घर जैसा लगने लगता है।
right.
तो सबसे ज्यादा तो मिस कर रहा हूँ मैं अपने सेट विद्या को। और रही बात शो की, तो शो फिलहाल के लिए बंद कर दिया गया है because of corona, क्योंकि हमारे पास प्रोड्यूसर का कॉल आया था महेश पांडे जी का, और क्योंकि उनका ही कॉल था मुझे लेने का, उनका ही कॉल था विद्या सीरियल बनाने का, तो उनका ही कॉल हो सकता है कि कैसे आगे लेके जाना है, तो जो भी उनके उनके हिसाब से बेस्ट था वो उन्होंने किया है।
Right. Right.
और हाँ, ये बिल्कुल है कि अवतार सिंह ने मुझे बहुत ज़्यादा नेम फेम और आ, लोगों में एक पकड़ सी बनाई, मेरी इमेज जो है विक्रांत सिंह की, एक अच्छी एक एक्टर की जो होता है भूमिका, उन्होंने मुझे बहुत सारे वेरिएशन दिए करने के लिए। आप एक ब्रदर सिस्टर की बॉन्डिंग क्रिएट किया उन्होंने, और एक एंग्री यंग मैन की भी भूमिका अदा करने को मिला मुझे।
Right.
फिर बाद में मेरी जो महक मानसी श्रीवास्तव के साथ रोमांटिक सीन्स भी आए और बहुत ज्यादा उस चीज को लाइक किया, मेरी Chemistry उनके साथ काफी पसंद की गई।
Right.
तो नो डाउट मुझे लग रहा था कि ये तो लंबा चलता, अपना कई साल भी हो जाते तो नहीं बंद होता शो, बट आपको पता है, बोलने की जरूरत नहीं है, कोरोना ने तो बहुत सारी चीजों को रोक लगा दिया है फिलहाल, तो जि, जिनमें से हमारा शो विद्या भी है।
Right. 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 Right.
तो बट हाँ, ये जरूर है कि विद्या शो से मुझे बहुत कुछ नेम फेम मिला है।
राइट. जैसे आपने कहा कि मानसी के साथ आपकी केमिस्ट्री को बहुत पसंद किया गया, हमने कुछ आपके वीडियोस भी देखे थे अ, जो सोशल मीडिया पर आप लोगों ने डाले थे ऑन सेट मस्ती के, तो वो से, मस्ती को कितना मिस कर रहे हैं आप?
<laughs> वही मैंने बोला ना आपसे कि बहुत हम मस्ती करते थे। आ, अ, मीरा, मानसी एंड मी।
हाँ।
तो हम तीनों की एक तिकड़ी थी, तो लंच टाइम में भी एक साथ हो जाते थे और उस वक़्त टिकटॉक था तो टिकटॉक करते रहते थे, मस्ती जितनी भी हो सकती थी मस्ती ही करते थे और पॉज़िटिव थे हर चीज़ को लेके और कहीं न कहीं एक बॉन्डिंग ऐसी बन गई थी हमारी कि लोगों अ, लोगों को लगता था कि हम बहुत पुराने दोस्त हैं, बहुत अ, बहुत पहले से दोस्ती होगी, बट ऐसा नहीं था। मेरी दोस्ती अ, बहुत जल्दी-जल्दी में सबसे हुई। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि हम सेट पे बहुत ज़्यादा मस्ती करते थे और वो चीज़ तो मिस ही कर रहे हैं। अभी भी बात हमारी होती रहती है, आपस में हम बातचीत करते रहते हैं और वो लोग भी कहीं न कहीं उन चीज़ों को मिस करते हैं, बताते हैं यार अ, मज़ा आता था, होप कि कुछ ऐसे ही कुछ हमको शो मिल जाए जिसमें हम तीनों लोग आ जाएँ। <laughs> तो ये ये सारी चीज़ें हमारी हैं, बट हमारी बॉन्डिंग बहुत अच्छी थी सेट पे।
हाँ। राइट। अ, अगर आपके करियर की बात करें, जैसे मैंने स्टार्टिंग में भी मेंशन किया आपके इंट्रोडक्शन में कि आपने भोजपुरी फ़िल्मों से शुरुआत की थी, तो क्या डिफरेंस महसूस करते हैं आप मतलब अ, टीवी में और भोजपुरी इंडस्ट्री में? हालाँकि अ, मतलब फ्यूचर में अ, एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि और बड़ी-बड़ी फ़िल्में भी करें आप बॉलीवुड में।
अ, बिल्कुल, मैं देखिए मैं तो चाहता हूँ कि मैं मुझे अच्छे अ, सीरियल्स भी ऑफ़र हो, मैं सीरियल्स भी करना चाहूँगा। रियलिटी शोज़ हो गए, वेब सीरीज़ हो गई, मूवीज़ हो गई, ये तो हर एक कोई करना चाहता है और जैसा मैं हूँ, लोग लोग भी कहते हैं कि यार आप अ, वेब सीरीज़ वगैरह जो होती है आप उसमें ट्राई करो, उसमें जाओ और फ़िल्मों के लिए भी बोलते हैं, तो मैं 110% मैं चाहता हूँ कि मुझे वेब सीरीज़ ऑफ़र हो अ, फ़िल्में मिले।
राइट।
अ, मैं तो आया हूँ भोजपुरी इंडस्ट्री से ही एज़ ए हीरो हमने सारी चीज़ें मैंने किया है, लॉन्च हुआ हूँ।
हाँ।
और अ, जहाँ तक आप डिफरेंसेस की बात कर रहे हैं तो डिफरेंस कुछ होता नहीं है ज़्यादा अ, क्योंकि मैंने जो भोजपुरी में भी किया था एक अपने हिसाब से अ, अच्छे लेवल की करना चाहता था और अच्छे डायरेक्टर, अच्छे टीम, तो मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं लगा।
राइट।
हाँ, थोड़ा-सा फ़र्क मैं बोलूँगा तो जो एक पॉजेज़ की होती है, क्योंकि सीरियल्स में होता है अ, कि आप बोल के एक जगह रुक जाओ, धूम-धड़ाक म्यूज़िक डाली जाती है, <laughs> ठीक है? तो वो चीज़ें मैं कुछ दिन समझा कि अच्छा यहाँ पे ऐसे बोलना था कि ये बिल्कुल नया था मेरे लिए कि अ, क्या बोला धर्मा, ठीक है ना?
<chuckles> अच्छा, ये नया था आपके लिए।
अब वहाँ रुक जाना मुझे, <laughs> ठीक है?
हाँ।
क्योंकि वो धर्मा को लेके जिस अ, धर्मा जो अ, हमारे इंडस्ट्री के ही है संजय पांडे जी और उन, उन, उन्होंने धर्मा का कैरेक्टर किया, बहुत अच्छा, बहुत अच्छे अभिनेता है वो। अ, तो उनके साथ भी मेरी केमिस्ट्री बड़ी अच्छी थी because हम लोगों की कॉ-, कॉमिक टाइमिंग बड़ी अच्छी लगती थी लोगों को। तो वहाँ पे म्यूजिक के लिए थोड़ा सा उनको चाहिए स्पेस, तो वो मुझे थोड़ा सा, अ, थोड़ा सा वक्त गया था, बहुत ज्यादा नहीं, लेकिन बाद में मैं समझ गया कि अच्छा बोल के रुक जाना है थोड़ा सा, तो वो चीजें थी।
हुँ।
बाकी कुछ भी फर्क नहीं है, वही कैमरा, वही लाइट, वही डायरेक्टर, इसी तरीके से सब कुछ लोग होते हैं।
अच्छा।
और जी जी बिल्कुल।
और और एक चीज़ मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि आपने भी अ, जो है शो टीवी में शो शुरू कर दिया है, मोनालिसा भी अ, स्टार प्लस का एक शो कर रही थी। तो मतलब प्रोजेक्ट को लेके कितने डिस्कशन होती है आप दोनों के बीच में? मतलब क्या वो आपसे डिस्कस करती है कि ये शो करना चाहिए, नहीं करना चाहिए या फिर आप उनसे डिस्कस करते हो कि ये शो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, अगर जो भी प्रोजेक्ट आपके पास आते हैं?
देखिए, ज़ाहिर-सी बात है ये चीज़ें अ, मुझे लगता है कि हाँ, अम, अगर एक घर में 2-3 एक्टर हैं तो वो ज़रूर डिस्कशन तो करते ही होंगे कि अरे यार! मुझे ऐसा कॉल आया, ज़रा इसको देखो कैसा है, क्या है? बट ज़्यादा इंटरफियर तो नहीं होता है कि क्योंकि सबके अपनी-अपनी स्किल है। अ, मोना की अपनी अलग स्किल है, अलग पकड़ है उनकी, अलग पहचान है, अलग फ़ेम है।
राइट।
अ, उनकी अलग जर्नी भी रही है अ, और मैं मैं एक अलग तरीके का हूँ।
राइट।
तो मैं इंटरफियर नहीं करता बट कहीं न कहीं बातचीत ज ज़रूर होती है कि ये सीन है या फिर ये ऐसा कैरेक्टर है तो हमको कैसे करना चाहिए। तो जहाँ तक हो सकता है हम एक-दूसरे को समझते और समझाने की कोशिश करते हैं। बट ज़्यादा कुछ इंटरफेयर तो नहीं होता है।
राइट। राइट और बहुत सारे फैन्स चाहते हैं कि आप दोनों साथ में ऑन स्क्रीन दिखाई दे, तो क्या ऐसा कोई मौका आएगा जब आप लोग ऑन स्क्रीन साथ में होंगे?
दे देखिए हम तो हम तो चाहते ही हैं, अब लोग जैसे कि प्रोडक्शन हाउस चाहेगा तब हो पाएगा ना ये सारी चीज़ें। हम तो यहाँ तक चाहते हैं कि हमको कोई अ, हम लोगों ने एक्चुअली में नच बलिए 8 भी किया था।
राइट। हाँ।
तो हमारी डांसिंग थोड़ी-सी मासी थी, ज़्यादा एनर्जेटिक करते थे। तो उस चीज़ को लेके तो हम लोग तो ये भी चाहते हैं कि कोई ऑफ़र करे तो हम लोग एल्बम वगैरह भी कर लें।
हाँ।
ठीक है, लाइक ये ये सारी चीज़ें हैं। बट बिल्कुल करना चाहेंगे हम दोनों लोग और वो अच्छा भी लगेगा लोगों को क्योंकि अ, बिल्कुल डेफ़िनेटली हमारी केमिस्ट्री अच्छी रही तभी हम आगे यहाँ तक आए, शादी हुई, सब कुछ हुई।
राइट, राइट और अ, विक्रांत आपको थोड़ा-सा सीरियस टॉपिक की तरफ ले जाना चाहूँगा मैं, कि अभी जो है Nepotisam के बारे में बहुत सारी बातें हो रही है, जब से सुशांत सिंह अ, इस दुनिया को छोड़ के गए उस बा उसको लेकर फिर बहुत सारी बातें हो रही है कि Nepotisam को लेके उन्होंने आत्महत्या की। आप भी खुद अ, एक बाहर से आए हुए हैं, आपने क्या फ़ील किया उस बात को लेके?
सॉरी, सॉरी, सॉरी। हाँ जी।
हाँ, तो अ, Nepotisam के बारे में मैं पूछ रहा था कि अ, आप क्या फ़ील करते हैं? क्योंकि आप भी एक आउटसाइडर हैं और इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं आप। तो अ, आपने कभी ऐसा फ़ील किया है कि इंडस्ट्री में Nepotisam है और कंगना ने भी जो है इंटरव्यू में कहा था कि इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा Nepotisam है, तो उस चीज़ को लेके आपकी क्या राय है?
अ, Nepotisam की बात तो देखिए, एक चीज़ तो है ये, मैं तो अ, मतलब कहीं-कहीं बड़े तरीके से, कहीं-कहीं छोटे तरीके से है कि अपने लोगों को ही ज़्यादा लोग पुश करते हैं। अ अ, टैलेंट को पीछे कर के करते हैं पुश। ये तो हम सभी ने देखा है। मैं तो अब उतना ज़्यादा, हालाँकि मैं इससे वरी नहीं हूँ, पहली बात तो ये है, जहाँ तक सुशांत जी की बात है तो ये तो बहुत बड़ी शॉकिंग न्यूज़ थी हमारे लिए, आज भी है और यकीन भी नहीं होता है कि ये हादसा हो चुका है, आज महीना भर से ऊपर हो चुका है।
हाँ। हाँ।
बट सच्चाई बता रहा हूँ मैं, मुझे यकीन ही नहीं होता है कि ये हादसा हुआ है, क्योंकि हम इतने करीबी भी नहीं रहे, कभी मुलाकात ऐसी नहीं हुई है। एक बार मुलाकात हुई थी, वो भी क्रिकेट प्रैक्टिस ग्राउंड पे हुई थी, तब वो माही महेंद्र सिंह धोनी की जो बायोग्राफी है उस पर वर्क कर रहे थे, तो वहां पे मुलाकात हुई थी हमारी। बट सच्चाई ये है कि नेपोटिज्म कहिए या फिर आप कभी-कभी आपने देखा होगा कि फ्रेंडशिप में भी अपने जिनके पास टैलेंट नहीं होता है उनको भी ये लोग बढ़ावा देते हैं, तो ये भी खत्म होना चाहिए।
Right.
आ, ये मैं नहीं बोल सकता कि हीरो का लड़का हीरो नहीं होना चाहिए, ये मैं कभी नहीं बोलूंगा, क्योंकि देखिए अगर उसमें टैलेंट है तो वो होगा, अगर नहीं है तो नहीं होगा।
Right, right. Hmm. Right.
हाँ, बट किसी टैलेंटेड की जगह आप मत दो उसको। जो टैलेंटेड इंसान जो इतनी मेहनत करके आया हो उस जगह पे, आप उसको रिप्लेस तो मत करो।
Right.
ये तो चीजें बहुत जगहों पे हुई हैं और कहीं ना कहीं इसमें लोगों का साथ तो होता ही है।
Right.
एक एक ग्रुप सा हो बन जाता है कि कोई कोई चर्चित मान लीजिए निर्माता हो, कोई चर्चित हीरो हो, तो लोग उसकी ही मतलब होता ना कि उसको खड़ा करने लगते हैं जो उसका खुद का मतलब बंदा हो या बंदी हो या फिर उनके बच्चे लोग हों।
Hmm. हाँ।
तो ये चीजें तो हैं, क्योंकि देखिए मैंने ये भोजपुरी में भी देखा था कि एक लॉबी सी बन जाती है लोगों की और इसमें कई लोग शिकार बन जाते हैं और टैलेंट जो है पीछे रह जाता है, बट उसका खामियाजा इंडस्ट्री को ही भुगतना पड़ता है।
हुँ। हुँ।
आप देखेंगे तो अगर आप में टैलेंट नहीं है तो आप कितना कर सकते हो काम, ज्यादा नहीं कर सकते हो।
हाँ।
लेकिन हाँ, इस बात का दुख तो जरूर होता है कि एक टैलेंट, कोई टैलेंटेड है।
राइट।
अब जैसा आपने सुशांत के बारे में बोला है, सुशांत तो बाप रे बाप, अब उनको तो मल्टी टैलेंटेड मैं बोलूं कि क्या बोलूं, जो स्कॉलर स्टूडेंट और क्रिकेट, मतलब क्या नहीं है, इतना, इतना अच्छा लुक, इतने मेहनती, इतनी हिट फिल्में दिया उन्होंने, और मतलब कैसे कुछ कुछ मतलब ऐसा यकीन ही नहीं होता कि कुछ तो बहुत ज्यादा बहुत लंबा चौड़ा झोल होगा या फिर कुछ एक बहुत बड़ी वजह हो सकती है।
हुँ। आईआईटी में हाँ, सबसे ज़्यादा स्कॉलर। हुँ।
जो हमको देखिए, हमको बाद में पता चला कि सात फिल्में उनको मिली थी जिसमें से छह फिल्में वापस ले ली गई।
हुँ।
हमको ये हादसा होने के बाद ये पता चला, पहले नहीं पता था। तो ये चीजें क्यों हुई, ये हम भी जानना चाहते हैं।
राइट।
हम हम डेली चाहते हैं कि कुछ ना कुछ अपडेट आते रहे, जो कि नहीं आ रहा है।
हाँ।
यह दुख की बात है। आनी चाहिए कि यहाँ तक इनका मामला आया है, ठीक है ना, वजह क्या है?
राइट। हुँ। हुँ।
देखिए वजह तो जरूर है, ठीक, वजह तो जरूर है।
Right, right.
ये कोई बोल देगी कि नहीं बंदा डिप्रेशन में, बंदा ये करके वो करके, मैं बोलता हूँ अरे भाई मेरे, बंदा डिप्रेशन में, आजकल हर एक कोई डिप्रेशन में जाता है निकलता है।
Right, right.
अलग अलग तरीके हो गए हैं लोगों के, और वो भी सुशांत सिंह जैसा एक्टर, वो ये हादसा मतलब तभी हो सकता है जब कोई बहुत बड़ा गेम हो, बहुत कुछ चीजें हो, तो वो चीज आप निकाल के लाओ।
हम्म। राइट।
हम किसी को ब्लेम नहीं करते हैं, बट uh, मैं ये कभी नहीं बोलूंगा नेपोटिज्म के बारे में, बट बट सच्चाई ये है कि मैं जरूर मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि पहले प्लीज जो टैलेंटेड लोगों लोग हैं उनको आप आगे रखिए, ना कि अपने जो आपके सो कॉल्ड मतलब होता है ना कि जो चमचई करने वाले लोग होते हैं, आप हाँ बटरिंग करने वाले होते हैं, आप उनको बस खाली भैया ये कर दिए तो बड़ा अच्छा लड़का है, बड़ी अच्छी आपका कोई, ये सब चीजें खत्म होनी चाहिए।
ओके। भाई भतीजावाद चमचे लोग।
आप हर जगह पे टैलेंट को रखो, आगे रखो, फिर देखिए बहुत बड़ा सुधार हो जाएगा।
हम्म।
और मतलब आप आए दिन हमारे इंडस्ट्री में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं, आपने देखे होंगे। तो मैंने सुना था, मुझे ये नहीं मालूम था कि पहले मल्टीप्लेक्स में भी जगह बड़े स्टारों को ही दी जाती थी, ये सुनने में हमेशा आता था।
राइट। राइट, राइट। हम्म।
लेकिन धीरे धीरे आपने देखा होगा कि बड़े स्टार क्या, छोटे स्टार क्या, बड़े स्टार की फिल्म जो है पचास करोड़ भी नहीं पहुंच रही है, वहीं पे सौ करोड़ का क्लब पार जा रही है कोई नए लड़के की फिल्म, ठीक है। ये ये आपने जल्दी में देखा होगा, ये पहले नहीं था ऐसा।
राइट। हाँ।
तो मेरी बात को आप समझ रहे होंगे मैं कहां से बोलना चाह रहा हूं इस चीज को।
हाँ। हाँ। हाँ, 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 समझ गया।
तो ये ये जाहिर सी बात है कि टैलेंट को हर एक कोई पसंद करता है, हर एक कोई पसंद करता है।
हम्म।
लेकिन भाई हाँ, जरिए जरिया तो आप ही लोग हैं कि आप दिखाओगे तभी लोग जान जान पाएंगे और उनके तक पहुंच पाएंगे लोग।
हम्म। राइट।
तो आ, मैं भी कहीं ना कहीं मैं देखा हूं कि ये बहुत ज्यादा है लोगों में, बड़े लेवल से लेके छोटे लेवल तक की है ये चीजें, ये तो बिल्कुल, और हर एक कोई मानेगा इस बात को। लेकिन ये भी आपको मानना पड़ेगा कि अगर स्टार किड है कोई और वो टैलेंटेड है तो डेफिनेटली इंडस्ट्री में होना चाहिए और उसका हक है।
हाँ।
जैसे मैं मान लीजिए अगर कल को क्रिकेटर होता तो मैं डेफिनेटली चाहता कि मेरा लड़का क्रिकेटर बने।
हम्म।
अब वो नहीं, उस वो टैलेंट नहीं है तो नहीं बन पाएगा।
राइट।
लेकिन हाँ ये भी है कि देखिए अभी मैं बहुत बड़े क्रिकेटर का नाम लेना लेने जा रहा हूं जिसका नाम है सचिन तेंदुलकर।
राइट।
उनके लड़के हैं अर्जुन तेंदुलकर। देखिए रही बात अर्जुन, मतलब कि सचिन तेंदुलकर इतना बड़ा नाम है कि आ, शायद बहुत पहले अगर ऐसा होता तो आ, बहुत लोगों के लड़के भी खेल चुके हैं, मैंने देखे हैं।
हम्म। हाँ।
लेकिन अभी जो चल रहा है ना क्रिकेट में, वो चल रहा है टैलेंट, वो चल रहा है उसका हुनर, कि अब वो धीरे धीरे हमारे बॉलीवुड से लेके कहीं ना कहीं टीवी भी इससे ग्रसित है, उसमें भी कहीं ना कहीं अब आ रहा है कि नहीं यार वो टैलेंटेड है या वो लड़की ठीक है।
हाँ। हम्म।
तो अब लोग धीरे धीरे कर रहे हैं, लेकिन बड़े तरीके से नहीं कर रहे हैं।
हम्म।
तो वो कहीं ना कहीं आप लोग भी ऐसे जरिया हो कि अगर इस चीज को उठाते हो कि भाई वो टैलेंटेड है उसको क्यों नहीं वो तो सही था लेकिन ये क्यों?
राइट, राइट, राइट। हम्म।
क्योंकि ये मायने रखता है।
हुँ।
मैं बोल दूंगा, चार लोगों से बोलूंगा, लेकिन अगर आप लोग उस चीज को नहीं दिखाओगे। अच्छा, एक चीज मैंने ये और नोटिस किया है, जो सोशल मीडिया है सर, जो जैसे यूट्यूब हो गया, ये सारी चीजें हो गई, जैसे आप लोग जो हैं डिजिटल माध्यम, सुशांत सिंह का मैटर जो है ना, बहुत दिन पहले ही जो बड़े चैनल थे इन लोगों ने कहीं ना कहीं बंद कर दिया था, लेकिन आप लोगों ने और लोगों ने बंद नहीं होने दिया, क्योंकि ये जो जरिया बना डिजिटल माध्यम यूट्यूब का, ये जो था ना, ये आज भी बना के रखा हुआ है।
हुँ। हुँ। राइट। हुँ। हाँ। हुँ। डिजिटल माध्यम।
तो ये अगर पहले का समय होता तो अभी तक आप समझ सकते हो ना।
हाँ। हाँ।
तो मतलब थैंक्स टू यू गाइस कि आप लोगों ने इन चीजों को बना के रखा हुआ है और मुझे लगता है ये चलना चाहिए। ये मसला जब तक इसका सही इंसाफ ना हो तब तक होना ही चाहिए।
हाँ।
मुझे लगता है मैं ज्यादा बोल दिया इस टॉपिक पे, क्योंकि अंदर अंदर था।
राइट। नहीं, नहीं, नहीं अ, बहुत अच्छी बात है कि आपने जो भी बोला बहुत अच्छा लगा। और इसके अलावा और एक चीज़ अ, मैं आपसे जानना चाहूँगा कि जैसे आपने Nepotisam की बात की तो ये डिबेट बहुत टाइम से चलते आ रहा है और इसमें ये भी डिबेट होता है कि शाहरुख खान साहब की बात करें या फिर नवाजुद्दीन सिद्दीकी की बात करें, इरफान खान की बात करें, अगर Nepotisam होता तो उनको जगह कैसे मिलती? ये भी एक डिबेट अ, चला आ रहा है बहुत सालों से। तो उस बारे में आपकी क्या राय है?
देखिए बात क्या है ना कि यहाँ पे मैं बोलता हूं ना, सौ में से तीन चार, ठीक है ना, अगर सौ में से तीन चार टैलेंटेड आ गए आगे और हैं सौ, सौ में से कम से कम पचास टैलेंटेड हैं।
हुँ। राइट।
होना क्या चाहिए, उल्टा होना चाहिए कि चलो तीन चार जिनके पास टैलेंट नहीं है वो चल रहे हैं इधर उधर हो, संख्या ज्यादा होनी चाहिए टैलेंटेड लोगों की। रही बात नवाजुद्दीन की, मैं क्या बोलूं, वो उनको खुद पता होगा कि वो कितना मेहनत किए होंगे या वो कैसे आए हैं, ये शाहरुख खान को ही पता होगा।
राइट। राइट।
इवन देखिए, मैं सबसे मैं अक्षय कुमार को कुछ मैटर में बहुत पसंद करता हूँ,
हुँ।
वो मुझे फाइटर लगते हैं, क्योंकि रही बात अक्षय कुमार की, तो अक्षय कुमार आज से नहीं है, बहुत सालों से इंडस्ट्री में। वो जिस हिसाब से आ, अपनी आ, मतलब बात को रखते हैं कि जब उनको अवार्ड को लेके कि इतनी फिल्में किया आपने, आपको कभी बेस्ट एक्टर का अवार्ड नहीं मिला, ये वो दिस दैट, तो बड़े ही वो मजाकिया अंदाज में जो जवाब देते, भाई मुझे अवार्ड मत दो, पैसे दे दो। ठीक है, वो, वो जो चीज होती है ना कि वहां पे भी ये है कि वहां पे भी कहीं ना कहीं एक ग्रुप सा ग्रुप चलता है कि किसको देना है किसको नहीं लेना है।
<chuckles> हाँ। हाँ।
तो उन्होंने बहुत मजाकिया तौर पे बोला था कि भाई मुझे पैसे दे दो, मैं डांस कर दूंगा, मुझे अवार्ड मत दो, ठीक है, क्योंकि वहां भी पता है कि इसका खेल होता है।
हाँ।
तो वो बड़ी इंडस्ट्री जिसको हम लोग फॉलो करते हैं, जिस मतलब हमारे कई मतलब सब लोग फॉलो करते हैं बॉलीवुड इंडस्ट्री को, तो कहने का मतलब क्या है कि अभी जल्दी में ही एक गाना बड़ा हिट हुआ था, तेरी मिट्टी में मिल जावा, जो बहुत बी बी प्राक जिन्होंने गाया था गाना, बहुत बहुत हाँ बहुत ज़्यादा पसंद था हम लोगों को, जिसको जिसको अवार्ड नहीं मिला था।
हाँ। हाँ। ठीक-ठाक, हाँ। पसंद किया गया, हाँ।
और सीरियसली मैं बता रहा हूँ, मैं भी खुद शौक था कि इतना अच्छा गाना नहीं मिला।
हुँ।
और ऐसे ऐसी चीज़ों को तो करना चाहिए, सपोर्ट तो करना चाहिए ना इन चीज़ों को। मैं जज तो नहीं हूँ, बट डेफिनेटली मैं अगर मुझे पूछा जाए तो मैं वोट तो नहीं दूँगा, मैं इसी गाने को वोट दूँगा, ठीक है, कि ये गाना अच्छा है।
Right, right.
तो अक्षय कुमार ने भी अपनी जर्नी को बड़े ही फनी अंदाज में पेश किया और बताया कि होता है, लेकिन फाइटर के तरीके से डटे रहने का, आगे बढ़ते रहने का, आपसे चीज़ें छीनेंगे लोग, लेकिन फिर आ जाने का।
Right.
आज बंदा जो है खुद फ़िल्में बनाता है, खुद हिट दुनिया भर की हिट दे के घर पे ही पैसे लाते हैं, <laughs> ठीक है, फिर हिट बनाते हैं। अभी अक्षय Kumar की एक अलग है पहचान और एक अलग, आप समझ रहे हो ना क्या अक्षय कुमार।
Right.
मैं वही चाहता था कि यार सुशांत सिंह भी उस जगह पे थे, उस जगह पे थे वो कि जिसके पास किसी चीज़ की कमी नहीं थी।
हुँ।
उनके पास जो मेन चीज़ की ज़रूरत थी वो थी फ़ैन फॉलोइंग, वो थी उनकी।
राइट।
सुशांत सिंह कहीं पे भी जाके काम करते तो उनकी फ़ैन फॉलोइंग, जो उनके फ़ैन वो जाएँगे उनकी फ़िल्म देखने।
हुँ।
तो ये हादसा कैसे हुआ, ठीक है ना?
हाँ। राइट।
और और वो मतलब उस 11-13 साल की ही जर्नी में इतने बड़े स्टार बन चुके थे। तो आने वाले टाइम में क्या बनते वो तो भगवान मतलब जान जाने, जो भी सारी चीज़ें थी, लेकिन बहुत अच्छा रहता उनके लिए।
हुँ।
बड़े हादसा कैसे हुआ है ये ज़रूर अचंभित करता है हमको, सोचने पे मजबूर कर देता है। तो वो दुख मैं बता रहा हूँ, बहुत ही कभी-कभी ऐसा आपने देखा होगा सर कि किसी को आप जानते नहीं हो, बट आप पर्दे पे देख रहे होते हो या फिर कहीं एक माध्यम होता है देखने का, और उससे एक ऐसा लगाव सा बन जाता है कि आप जेन्युइनली उनसे मोहब्बत कर बैठते हो कि ये बंदा और जेन्युइन है।
राइट। हुँ। राइट।
तो सुशांत सिंह के साथ भी ऐसा ही होने लगा है।
हुँ।
मैं खुद मैं बता रहा हूँ कि मैं मैं अभी भी बिलीव नहीं करता कि ये हादसा हुआ है, अभी भी नहीं।
राइट, राइट।
अभी जैसे दिल बेचारा आने वाला है उनका, 24 को आ रहा है, मैं ट्रेलर देखता हूँ तो मुझे लगता है कि यार बंदा तो होगा कहीं।
हुँ।
जैसे एक, अब कैसे बोला जाए कि क्या ये आखिरी फ़िल्म हो सकती है?
बहुत बहुत शॉकिंग है, सबके लिए बहुत शॉकिंग है।
तो वही है कि शॉकिंग तो है, और इसका मुझे लगता है कि ये चलना चाहिए। ये डिजिटल में हम लोगों से और लोगों से भी सवाल होने चाहिए, और ये खत्म नहीं होना चाहिए जब तक इसकी मतलब सही जांच पड़ताल ना हो जाए। ये मैं बिल्कुल अपने तरफ से मांग करूँगा कि ये होनी चाहिए।
राइट, राइट, राइट।
राइट। विक्रांत, इसके अलावा अ, जैसे मैंने स्टार्टिंग में भी पूछा था, इसके बाद की क्या क्या प्लान्स है आपके फ़िल्म को लेकर और या फिर टेलीविज़न को लेकर कंटिन्यू करने वाले हैं आप?
मैं तो ऑफ़र का ही वेट कर रहा हूँ कि मुझे कहीं से ऑफ़र आए, मैं तुरंत करूँ। हम मैं तो बैठा हुआ हूँ। फ़िलहाल मैं तैयारी में रहता हूँ कि अपने आप को फिट करके रखूँ, जिम उम करता रहता हूँ, योगा करता रहता हूँ। जो भी है मोनोलॉग वगैरह होता है वो अपने तरीके से स्क्रिप्टिंग करके एक होता है ना कि ये सब भी रेडी रहूँ।
राइट।
तीन चार जगहों पे मैंने ऑडिशन भी ऑडिशन की क्लिप भेजी है। देखते हैं क्या होता है। बट मैं तो चाहता हूँ, मैं तो बोल बोलता हूँ कि जल्दी से मुझे कोई कॉल करे, मैं जाऊँ, मैं शूटिंग करूँ। ये तो आप समझ रहे हो ना कि एक्टर का वो एक खुजली जो होती है।
हाँ। एक्साइट हाँ।
<laughs> वो वो वो।
हाँ। ओके। हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएँ आपको और हमसे बात करने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। Thank you.
Thank you thank you भाई, thank thank you thank you.
So thank you so much.